सो, अभी तक हमने सीखा कि पोस्ट और पेजेस में फ़र्क क्या है, लेकिन अब हमने थोड़ा सा पोस्ट में डीपर जाना है, थोड़ा सा इसको ज़रा डिटेल में अंडरस्टैंड करना है। और आप शायद ये वाकई में सोच रहे हो कि यार समझ तो आ गई पोस्ट वर्सेस पेजेस, अब आप और इतना डीप क्यों लेके जाना चाह रहे हैं? Because you know the more deep you learn about a particular subject, the more expert you become in that. हम चाहते हैं कि आप पोस्ट के एक्सपर्ट बन जाएं और अभी हम चाहते हैं कि आप पेजेस के भी एक्सपर्ट बन जाएं, जिसके लिए हमारा अगला लेसन इसके बाद आ रहा है जो कि सिर्फ पेजेस पे है। But on this lesson we just want to talk about post and we want to go a little bit deeper. तो थोड़ा सा रिकैप करते हैं कि WordPress post are timely blog post that have a publish date, जिस तरह मैंने आपको पहले बताया था। और थोड़ा सा एक रिकैप तो मैं करूँगा, ये आपको पोस्ट के बारे में फिर बताऊँगा, लेकिन थोड़ा सा समझने की कोशिश करें कि फेसबुक में जिस तरह आप यूज़ करते हैं अपनी पोस्ट को, उसमें और बाकी ब्लॉग में क्या फ़र्क है। सो फेसबुक भी आपकी पोस्ट को वैसे ही ट्रीट करता है जिस तरह गूगल आपकी ब्लॉग पोस्ट को ट्रीट करता है। फेसबुक क्या करता है कि अगर आप कोई चीज़ पब्लिश करें तो फेसबुक कुछ देर के लिए देखता है कि मैंने इसको फीड पे टॉप पे रखना है और फिर वो कुछ लोगों को दिखाएगा। अगर लोग लाइक करते रहें तो आपकी पोस्ट टॉप पे रहती है। Search engine work in a kind of similar way. Search engine ये देखता है कि ये ब्लॉग मुझे कितनी पोस्ट दे रहा है एक दिन की, और अगर आप एक दिन में लेट से पाँच से दस ब्लॉग पोस्ट पब्लिश करते हैं, that's a very good signal to Google. और हमारा इस पे बड़ा एक डेडिकेटेड कोर्स भी है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन का, जो आप DigiSkills में अटेंड कर सकते हैं और उस पर आपको और ज़्यादा पता लगेगा। लेकिन ये मेरी कुछ टिप्स हैं WordPress और seo के लिहाज से कि एटलीस्ट दिन में आप पांच ब्लॉग पोस्ट पब्लिश करें ताकि गूगल को ये सिग्नल जाए कि आपका ब्लॉग फ्रीक्वेंटली अपडेट हो रहा है। क्योंकि अगर आप दिन में एक पोस्ट पब्लिश करेंगे या अगर आप महीने में सिर्फ एक पोस्ट पब्लिश करेंगे तो Google will get a signal कि यार ये ब्लॉग इतना एक्टिव नहीं है, and that will create a little bit of a challenge, because उससे आपकी seo अच्छी नहीं होगी, आपकी ट्रैफिक ज़्यादा नहीं होगी।
Search engine wants frequent content, search engine wants updated content. अगर गूगल को आपका अपडेटेड कंटेंट नहीं मिलेगा तो वो कैसे आपको दुनिया के सामने दिखाएगा, और अगर आप वो दुनिया के सामने आपको नहीं दिखाएगा तो आपको ट्रैफिक कैसे मिलेगी। तो पोस्ट का यूज़ करना फ्रीक्वेंटली बहुत ही ज़रूरी है। And before we go into creating and managing post, just to give you a reminder कि अगर आपने इंटरैक्टिविटी क्रिएट करनी है, जिस तरह कमेंट्स हैं वो आप करेंगे पोस्ट से। अगर आपने एक ऐसा कंटेंट क्रिएट करना है जिस पे टाइम स्टैम्प हो तो वो आप करेंगे पोस्ट से। अगर आपने कैटेगरीज को यूज़ करना है, बल्कि कैटेगरीज नहीं सिर्फ आपने अगर टैग्स को इफेक्टिवली यूज़ करना है, आप किस तरह करेंगे पोस्ट से। अगर आपने आरएसएस फीड में अपना कंटेंट दिखाना है तो कैसे आप करेंगे पोस्ट से। अगर आपने पोस्ट फॉर्मेट्स यूज़ करने हैं डिफरेंट तरह के तो वो आप करेंगे पोस्ट से। लेकिन याद रहे कि आप custom templates as such post पे नहीं यूज़ कर सकते, काफ़ी आपको चैलेंज आएगा। और अगर आपने हायरार्की में पोस्ट डालनी है तो वो एक और चीज़ है अनफॉर्चुनेटली जो आप पोस्ट पे नहीं कर सकते। सो, ये कुछ चीज़ें हैं। और जिस तरह मैंने भी आपको बताया कि being guru dot com please visit भी कीजिए ताकि आपको थोड़ा सा डिटेल में आइडिया हो कि उनके होम पेज पे जो सारा आपको कंटेंट नज़र आ रहा है वो एक्चुअली पोस्ट हैं। Reminders on a few questions. How many posts can I have? You can have as many posts as you want, but what's better is to have regular posts. दिन में स्टार्टिंग में आप नए हैं, आप अभी सीख रहे हैं, आई वुड सजेस्ट अपनी एक फ्रीक्वेंसी बनाएं, रोज़ आपकी एक पोस्ट पब्लिश होनी चाहिए। अपना एक गोल रखें कि रोज़ आप एक कंटेंट पीस पब्लिश लाजमी करेंगे। अगर आप एक कंटेंट पीस पब्लिश करते हैं रोज़ का, then every month you have 30 blog post. That's a very good signal for a search engine. और अगर आपकी महीने में 30 ब्लॉग पोस्ट हैं, साल में कितनी हुई? You will have at least 365 blog post. That's a very good number for a search engine. SEO के लिए क्या अच्छा है? seo के लिए अच्छा है फ्रीक्वेंट कंटेंट। लेकिन एक और बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैं seo से रिलेटेड आपको बताना चाह रहा हूँ कि आपकी पोस्ट में you need to have detailed content, at least 500 words या 1000 वर्ड्स का आपकी एक पोस्ट होनी चाहिए। अगर आप शॉर्ट कंटेंट पोस्ट करेंगे तो गूगल को ये सिग्नल आएगा या गूगल ये महसूस करेगा कि आप उसको स्पैम करने की कोशिश कर रहे हैं। You do not want to give that signal to Google. You need to tell Google कि मैंने जो कंटेंट पब्लिश किया that's well research, that's well done, that has at least more than 500 words. तो ये नहीं आपने करना कि एक एक लाइन की जो है ना 10 पोस्टें एक दिन में पब्लिश करते रहें। At least you need to publish a content which has more than 500 words if you want good SEO. और uh, क्या आप पोस्ट यूज़ करना चाह रहे हैं, पेज यूज़ करना चाह रहे हैं, इसके लिए आप खुद सोचें कि आप किस तरह का कंटेंट पब्लिश करें। अगर आप इवेंट्स पे जा रहे हैं तो that's timely content, then you you need to use post. और कस्टम पोस्ट टाइप्स भी एक पोस्ट की ही टाइप है, आ, वो भी हम थोड़ा सा बाद में डिस्कस करेंगे। But remember the difference between post and pages. And with that we'll take you to our live hub. We'll get to experience कि पोस्ट को क्रिएट और मैनेज कैसे किया जा सकता है। अच्छा, अभी तक हमने आपको थोड़ा सा बताया ब्लॉग पोस्ट के बारे में। Now is the time to actually go and check this. करना मैं ज़रा ये चाह रहा हूँ कि जिस तरह मैंने आपको पिछले लेसन में थोड़ा बिंग गुरु को दिखाया, दोबारा आपको दिखाऊंगा और फिर अपनी साइट पे जाऊंगा आपको डिटेल में दिखाने के लिए। तो let's go to Bing Guru dot com and see कि इन्होंने कैसा कंटेंट पब्लिश किया हुआ है and how is it timely. So आप इनकी वेबसाइट पे भी देख सकते हैं, जिस तरह मैंने टाइमिंग का यहाँ पे जिक्र किया है, timing is very much important. और पोस्ट्स को जो एक चीज़ डिफ्रेंशिएट करती पेजेस से वो है time, because search engine wants to see कि आपने कितना टाइमली कंटेंट पब्लिश किया है। तो कुछ एग्जांपल्स देखते हैं, जिस तरह इन्होंने यहाँ पे डाला हुआ है this Pakistani student is saving thousands of life with his invention, और ये 18 घंटे पहले इन्होंने पोस्ट पब्लिश की हुई है। वो छोड़ें, आप उनको देखें कि इन्होंने अभी 12 घंटे पहले एक पोस्ट पब्लिश की हुई है। सो दिस शोज कि this is a very very active site, and because it's a very very active site, Google likes this site and you want Google to like, like your site as well. तो ये तो होगी एक एग्जांपल पोस्ट की ऑन बीइंग गुरु। अब हम चलते हैं हमारी वेबसाइट DigiSkills साद हामिद पे देखने के लिए कि वहाँ पे हम पोस्ट कैसे मैनेज कर सकते हैं। सो लेफ्ट सेक्शन है पोस्ट्स का, timely content as I have already told you. यहाँ से ये वो इंटरफेस है जिससे आप मैनेज कर सकते हैं पोस्ट को। मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में बताना चाहूँगा, स्क्रीन ऑप्शंस भी मैं देख लेता हूँ अगर मैं कुछ मिस तो नहीं कर रहा। उसके अलावा सो स्क्रीन ऑप्शंस में आप चूज़ कर सकते हैं कि आपने ऑथर का नाम देखना है नहीं देखना, और आप देख रहे हैं मैं जैसे जैसे क्लिक कर रहा हूँ थिंग्स आर हाइडिंग। कैटेगरीज आपने देखनी कि नहीं देखनी, टैग्स देखने कि नहीं देखने। अगर आपने एक कंटेंट व्यू देखना है तो आई क्लिक अप्लाई एंड आप देखेंगे कि एकदम से कंटेंट भी मुझे नज़र आना शुरू हो जाता है। सो, हमेशा याद रखें स्क्रीन ऑप्शंस को ज़रूर एक्सप्लोर करें, you might be missing out on something that you don't know. उसके अलावा मैं पोस्ट को सर्च भी कर सकता हूँ। सो आपके सामने मैं यहाँ पे सर्च करूँगा गुटनबर्ग, क्योंकि एक पोस्ट है जो पब्लिश हुई हुई उस नाम से, एंड देखते हैं हमें क्या रिजल्ट्स मिलते हैं।
तो आप देखें कि उसने सर्च रिजल्ट्स फॉर गुटनबर्ग में it has search Gutenberg and showed me. So आप यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं। दोबारा मैं जाना चाहूँगा पोस्ट पे, आपको ऑथर का नाम नज़र आ रहा है, आपको कैटेगरीज नज़र आ रही हैं, आपको टैग्स नज़र आ रहे हैं, अगर कोई कमेंट्स हैं तो आपको नज़र आ रहे हैं, डेट नज़र आ रही है। आ, आप शायद ये सोचें कि अभी तो आपने साइट बनाई थी तो ये किस तरह हो गया कि किसी ने आके कमेंट्स पब्लिश करना शुरू कर दिए। सो याद रखें जब भी WordPress इंस्टॉल होता है it creates a comment by default, ये एक डमी कंटेंट आप उसको कह सकते हैं, डमी कमेंट, तो ये वो कमेंट है। उसके अलावा आप मल्टीपल चीज़ों को सिलेक्ट करके यहाँ पे डिलीट भी कर सकते हैं, वो भी हम आगे वैसे डिटेल में अभी डिस्कस करेंगे। अगर आप एक नई पोस्ट ऐड करना चाह रहे हैं तो वो भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो let's click on add new, and इस ऐड न्यू में अगर मैं वैसे ही कुछ लिखूं, this post is dedicated to my DigiSkills students, may you all become very successful. तो एक देखें पोस्ट ऑटोमेटिकली क्रिएट हो गई है। And the beauty of WordPress is कि ये पोस्ट ऑटो सेव भी हो गई होगी, I am hoping, because WordPress does that. तो अगर मैं इसको पब्लिश ना भी करूं और मैं दोबारा उस पर जाऊं, बल्कि मैं ड्राफ्ट इसका सेव कर लेता हूं जस्ट इन केस, और मैं ऑल पोस्ट पे जाऊं तो देखें अब वो नज़र आ रही है, पोस्ट अभी पब्लिश नहीं हुई, ये ड्राफ्ट में सेव है। तो ये वो पैनल है जिधर से हम पोस्ट को एडिट करते हैं। अभी हम डिटेल में जाएंगे, ये देखिए आपको नज़र भी आ रहा है पब्लिश कितनी है, ड्राफ्ट कितने हैं, but we will discuss this in detail and इसको यूज़ करें इस अपॉर्चुनिटी को to learn more about post, because post are crucial to how you show your content to search engines, and post से ही आप अपनी वेबसाइट की विजिबिलिटी, अपनी WordPress वेबसाइट की विजिबिलिटी सर्च इंजन में ज़्यादा से ज़्यादातर दिखा सकते हैं।